हेलो वेरी गुड मॉर्निंग मेरा नाम राखी है और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं part eighth of the chapter carbon और उसके यौगिक Carbon एंड इट्स Compounds. तो आज का हमारा टॉपिक है nomenclature of carbon compounds. Carbon compounds की नामकरण पद्धति, कैसे नाम दिए जाते हैं। देखिए, कुछ नाम होते हैं कॉमन नेम, कुछ होते हैं IUPAC नेम। हमारे पास कुछ कॉमन नेम्स भी होते हैं जो कि अप्रमाणित नाम होते हैं, कार्बनिक यौगिकों के अप्रमाणित नाम जो कि किसी रूल्स के ऊपर खरे नहीं उतर रहे हैं। जैसे ट्राइवियल नेम होते हैं, no proper system for naming, ये होते हैं कॉमन नेम। जैसे कि फिनॉल है, एसिटिक एसिड है, टोलुइन है, ये कुछ कार्बनिक यौगिक हैं जिन्हें किसी तरीके से कोई प्रमाणित नाम नहीं मिला है, लेकिन ये बोले जाते हैं। आम बोलचाल की भाषा में ये शब्द यूज होते हैं। उसके बाद हम बात करें IUPAC नेम, तो IUPAC क्या होता है? IUPAC पद्धति केवल international union of pure and applied chemistry जो सर्टेन रूल्स बनाती है, उन रूल्स के ऊपर खरे उतरने के बाद ही उन कार्बनिक यौगिकों का नामकरण दिया जाता है। तो कुछ रूल्स हैं, कुछ स्टेप्स हैं, हम पढ़ेंगे आज। वन टू थ्री स्टेप्स हैं, उन थ्री स्टेप्स को पार करने के बाद ही उस कार्बनिक यौगिकों का नाम दिया जाता है। तो आज हम वो स्टेप्स करेंगे। मेनली क्या होता है IUPAC में, IUPAC जो नेम होते हैं उसमें प्रीफिक्स और सफिक्स होता है। प्रीफिक्स में होता है कि Carbon की जो पेरेंट Carbon की जो चेन होती है वो कितनी लंबी है, उसमें कितने Carbon है। Carbon की श्रृंखला में Carbon एक है या दो है या दस है। तो उस तरीके से प्रीफिक्स जब लगता है तो हमें पता चल जाता है कि Carbon की श्रृंखला कितनी बड़ी है। तो उस अकॉर्डिंग, और जब उस Carbon श्रृंखला के साथ में सफिक्स और प्रीफिक्स जुड़ते हैं, सफिक्स और प्रीफिक्स से बताते हैं कि कौन सा फंक्शनल ग्रुप उस Carbon चेन के साथ में अटैच है। तो उस पूरे नाम में, IUPAC के पूरे नाम में हमें पता चल जाता है कि Carbon की श्रृंखला कितनी लंबी है और साथ में उसके कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप जुड़े हुए हैं। फंक्शनल ग्रुप हम पिछले क्लास में कर चुके हैं, फिर भी हम एक बार रिवाइज करके बताते हैं कि halogen, alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid, कौन सा ग्रुप उस चेन के साथ में जुड़ा हुआ है, ये भी उस नामकरण पद्धति के ऊपर हमें पता चल जाता है। तो स्टार्ट करते हैं। Writing IUPAC name, prefix plus suffix. Prefix और सफिक्स से मिलकर हमारा IUPAC नेम बन गया है। फर्स्ट स्टेप है count the number of carbon atoms in the given compound and write the root words for it. Root words up to ten carbon atoms. तो हमें Carbon श्रृंखला को सबसे पहले गिनना पड़ता है कि उस कार्बनिक कंपाउंड में हमारे जो हमारे पास जो Carbon कंपाउंड दे रखा है उसमें कितने Carbon की चेन है, वो एक Carbon, दो Carbon. तो उसके अकॉर्डिंग अगर Carbon की संख्या एक ही है, अगर उस चेन में, उस कंपाउंड में Carbon की संख्या एक है तो उसे मैथ बोला जाता है, मैथ।
Carbon की संख्या दो है तो एथ, तीन हो तो प्रॉप, चार हो तो ब्यूट, पाँच हो तो पेंट, छः हो तो हेक्स, सात हो तो हेप्ट, आठ हो तो ऑक्ट, नौ हो तो नॉन और दस हो तो डेक। तो इस तरीके से ये एक अलग से सीरीज आ रही है जिसमें meth, eth, prop, but, pent, ये one two three four five है। Hex, hept, oct, non, dec ये six seven eight nine ten है। तो Carbon की संख्या के ऊपर हमें अगर उस फॉर्मूले में, अगर उस नेम में हमें हेक्स दिख गया तो हमें पता चल जाएगा कि इस कंपाउंड में Carbon की संख्या छः है। तो इस नेमिंग, इनका नेमिंग Carbon की संख्या के ऊपर ही डिसाइड हो रहा है। वन टू लेकर टेन से लेकर वन से टेन तक का ये कंपाउंड्स का हमें सिस्टम दे रखा है, ये नाम दे रखा है, shorts name meth, eth, prop, but, pent. हमें अगर पेंट की बात की तो पेंट में हमें फाइव सीरीज वाली जो Carbon श्रृंखला है वो है पेंट, ब्यूट चार सीरीज वाली जो Carbon श्रृंखला है वो है ब्यूट। तो इस तरीके से हमें ये Carbon श्रृंखला का पता चलता है। सेकंड स्टेप है इसका कि उस Carbon श्रृंखला में हमने पिछले क्लास में पढ़ा है एल्केन, एल्कीन, एल्काइन। एल्केन जिसमें कि सिंगल सिंगल बॉन्ड्स हैं, एल्कीन जिसमें कि Carbon Carbon के बीच में डबल बॉन्ड है, मिनिमम कम से कम एक डबल बॉन्ड है, और एल्काइन में Carbon Carbon के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है। तो अगर अगर श्रृंखला में एल्केन, एल्कीन और एल्काइन हैं तो उसका भी सफिक्स क्या लगता है? अगर एल्केन है तो सफिक्स लगेगा ane, A N E ane. अगर Carbon में उस श्रृंखला में सिंगल बॉन्ड है तो सफिक्स लगेगा एन। अगर एल्केन में डबल बॉन्ड है तो सफिक्स लगेगा ईन, ई एन ई। और एल्काइन मतलब अगर Carbon श्रृंखला के बीच में कम से कम एक अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो उसमें सफिक्स लगेगा वाई एन ई आइन। तो इस तरीके से ये हुआ सफिक्स। तीसरा स्टेप आता है हमारा, फर्स्ट स्टेप हुआ हमने Carbon को काउंट किया है, ठीक है, पेरेंट Carbon चेन को हमने काउंट किया है कि कितना है, तो उस अकॉर्डिंग हमने ये नाम दिए हैं। दूसरा स्टेप हुआ कि सिंगल बॉन्ड है या डबल बॉन्ड है, तो वो हमने एन ई आइन नाम दिया है। किसके ऊपर बेस्ड है ये? एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के ऊपर। थर्ड स्टेप जो है इसका वो है फंक्शनल ग्रुप का स्टेप। फंक्शनल ग्रुप, अगर कोई भी फंक्शनल ग्रुप, अगर पेरेंट चेन के ऊपर कोई भी फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है, चाहे वो हेलोजन हो, चाहे वो अल्कोहल हो, चाहे वो एल्डिहाइड हो, चाहे कीटोन हो, चाहे कार्बोक्सिलिक एसिड हो, तो कोई भी अगर पेरेंट चेन के साथ में कोई भी फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है तो उसके साथ भी वह जो है प्रीफिक्स या सफिक्स के रूप में ऐड होता है। तो हमें पता चलता है कि अच्छा ये वाला ग्रुप इसके साथ है। अब कौन सा वाला फंक्शनल ग्रुप प्रीफिक्स होता है और कौन सा वाला सफिक्स होता है, ये हमें देखना जरूरी है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम हेलोजन्स की। हेलोजन में आते हैं क्लोरीन और ब्रोमीन। अगर क्लोरीन ब्रोमीन देखा जाए, अगर ये एथिल ग्रुप के साथ में, पिछली क्लास में हमने एथिल ग्रुप देखे हैं, जो कि जिसका नॉर्मल फॉर्मूला होता है C N H two N plus one तो C N H two N plus one जो कि स्टेबल नहीं रह पाता है, वो जल्दी से रिएक्शन करके अपनी स्टेबिलिटी लेने के लिए रिएक्ट करता है, वो है एथिल ग्रुप ठीक है, जिसका एक बॉन्ड फ्री होता है। अब एथिल ग्रुप के साथ में अगर हेलोजन जुड़ते हैं, एथिल ग्रुप के साथ में हेलोजन जुड़ा, हेलोजन में जैसे ब्रोमीन जुड़ा C S three C S two B R तो इसमें ये हेलोजन्स हमेशा आगे रहने की कोशिश करेंगे, प्रीफिक्स बनेंगे कि हमें आगे बोलना है, हमारा नाम आगे लिया जाएगा ब्रोमोइथेन। देखिए, क्योंकि ये दो चेन, दो Carbon की संख्या है तो दो Carbon की संख्या वाले को बोलते हैं एथ। अगर ये प्रीफिक्स बनेगा, ब्रोमीन जो है प्रीफिक्स के रूप में आएगा तो ब्रोमो, ब्रोमो और इथ, और क्योंकि ये सिंगल बॉन्ड है एन, समझ रहे हैं, ब्रोमो इथ एन, क्योंकि ये सिंगल बॉन्ड्स हैं, ठीक है, ब्रोमो इथेन, ब्रोमो इथेन। दूसरा देखिए, क्लोरीन अगर जुड़ रहा है C H three C L, क्योंकि इसमें Carbon की संख्या एक है, ठीक है, मेथेन, मेथेन जैसे होता है, मेथेन का एक एच रिमूव करके हमने ये क्लोरीन जोड़ा है, पर लेकिन हेलोजन्स का ये नेचर होता है कि वो प्रीफिक्स बनते हैं, तो हमें क्लोरीन को आगे लेना पड़ेगा। जैसे ब्रोमीन आगे जाके ब्रोमो बना है, क्लोरीन आगे जाके क्लोरो बनेगा, तो क्लोरोमीथेन, क्योंकि ये सिंगल बॉन्ड है, क्लोरोमीथेन, समझ रहे हैं, ये ब्रोमोइथेन, क्लोरोमीथेन। देखिए बच्चों, आप कोई अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि कहाँ कोई दिक्कत आ रही है, तो प्लीज़ आप मुझे बता दीजिए। क्यों अगर मैं सिंगल बॉन्ड में इथ एन, क्योंकि सिंगल बॉन्ड्स है, अगर मैं इनको खोल खोल के स्ट्रक्चर लिखूंगी यहाँ पे तो बोर्ड पे इतनी जगह नहीं है, इसलिए मैंने शॉर्ट्स में लिखा है, क्योंकि हम पिछली क्लास कर चुके हैं। हमने part number five six seven से मैं आपको यही बताते आ रही हूँ, इथेन जो एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, इन्हीं को रिवाइज करते आ रही हूँ, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे खोल के नहीं लिखा है। अगर मैं इनको बड़े से खोल के लिखूंगी तो ब्लैक बोर्ड पे इतनी जगह नहीं बचेगी, इसलिए मैंने इनको शॉर्ट में C H three, C H two B R, C H three C L. अगर मैं Carbon की पूरी वैलेंसीज के अकॉर्डिंग मैं आपको खोल के स्ट्रक्चर सी बनाकर और सारा आ, चार वैलेंसी बनाकर अगर ये प्रॉपर लिखूंगी तो थोड़ा बोर्ड पे जगह कम पड़ जाएगी और मैं जितना आपको करवाना चाह रही हूँ उतना नहीं करवा पाऊंगी। तो इसलिए बच्चों इसको समझने की कोशिश करें, ठीक है। अगर शॉर्ट फॉर्म में मैंने सी एच थ्री लिखा है तो इसका मतलब सी Carbon है जिसकी तीनों वैलेंसी पे हाइड्रोजन है और एक सिंगल वैलेंसी से ये Carbon से जुड़ा है, ठीक है, समझ रहे हैं। इसी तरीके से हमने देखा ये ब्रोमो इथेन, क्लोरोमीथेन। दूसरा फंक्शनल ग्रुप आता है अल्कोहल ग्रुप। अल्कोहल ग्रुप का जो अल्कोहल ओ एल, ओ एल जो है इसका सफिक्स बनता है कि देखिए ये Carbon श्रृंखला C S three, C S two, C S two O H, C S three, C S two, C H two O H, इसमें Carbon की श्रृंखला में इस चेन में Carbon कितने हैं, ये अगर मैं चेन देखूं, इस चेन में आप देखिए Carbon कितने हैं, कितने हैं? वन टू थ्री इस चेन में Carbon कितने हैं? वन टू एंड थ्री तो थ्री Carbon अगर चेन में है तो उसे क्या बोला जाता है? ये देखिए थ्री पे प्रॉप थ्री अगर चेन में पेरेंट चेन में Carbon की संख्या तीन है तो वो प्रॉप है। प्रॉप और ये अगर सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं तो एन प्रोपेन और अगर ये OH ग्रुप साथ में जुड़ा है अल्कोहल ग्रुप तो ऑल प्रोपेनॉल तीन Carbon होने के कारण प्रॉप सिंगल बॉन्ड होने के कारण एन और OH ग्रुप के कारण ऑल प्रोपेनॉल ठीक है? अब हम बात करेंगे एल्डिहाइड की। एल्डिहाइड जो फंक्शनल ग्रुप है, ये भी सफिक्स के रूप में जुड़ता है। अब देखिए C H three C H O C H three C H O इसमें कितने Carbon हो गए? ये सी एच ओ जो फंक्शनल ग्रुप है, उसका एक Carbon और एक सी एच थ्री का Carbon. इस तरीके से ये दो Carbon है। दो Carbon अगर होंगे, देखिए, अगर Carbon की संख्या दो है पेरेंट चेन में तो उसमें बोला जाता है एथ। तो एथ और सिंगल बॉन्ड होने के कारण एन, एथेन और सी एच ओ ग्रुप के कारण नल, एथेनल। एथेनल बोला जाता है एल्डिहाइड ग्रुप के, एथेनल, मैथ, मैथेनल, एथेनल। अगर यहाँ पे एच होता तो ये Carbon केवल एक काउंट होता इसके, यहाँ पे दो Carbon है C H three C H O तो ये हुआ <coughs> एथेनल। अब हम बात करेंगे कीटोन की। अगर हमने कीटोन की बात की, इसमें सफिक्स जुड़ता है नॉन। देखिए C S three C double bond O C S three ये अगर Carbon चेन हम देखें, ये देखिए Carbon चेन कितने Carbon है इसमें? एक, दो, तीन। तीन Carbon अगर चेन में है तो प्रॉप सिंगल बॉन्ड होने के कारण एन और नॉन, क्योंकि कीटोन में सफिक्स जुड़ता है ओ एन ई तो propanone, propane, pro, propanone propanone, ठीक है। इस तरीके से ये IUPAC नेम हुआ क्योंकि तीन Carbon है, मैथ एथ प्रॉप, प्रॉप क्योंकि सिंगल बॉन्ड है एन, और सिंगल बॉन्ड हम Carbon के बीच में अगर देखें सिंगल बॉन्ड है ये प्रोपेनॉन। उसके बाद हम बात कर रहे हैं कार्बोक्सिलिक एसिड की। कार्बोक्सिलिक एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड में देखिए सी ओ ओ एच, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड में सफिक्स जुड़ता है ऑइक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड का oic, O I C, oic acid जो होता है इसका सफिक्स बनता है। अब इसमें आप Carbon की संख्या देखिए कितनी है, ये देखिए अगर हमने देखा इस चेन में, पेरेंट चेन में जो Carbon की संख्या है वन एंड टू, अगर टू Carbon अगर चेन में है, पेरेंट चेन में अगर टू Carbon हैं तो ये eth, eth single bond ethane oic, ethanoic.
समझ रहे हैं? क्योंकि ये जो Carbon डबल बॉन्ड का जो है Carbon, ये जो है फंक्शनल ग्रुप है। फंक्शनल ग्रुप के जो अगर Carbon में अगर डबल बॉन्ड आ रहा है तो उसको हमें डबल बॉन्ड वो नहीं मानना है कि ये एल्कीन का है, क्योंकि हमारे पास जो स्ट्रक्चर है एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, उसका ये है। बाकी ये वो जो ये पूरा फंक्शनल ग्रुप है C double bond O H, ठीक है। तो एथ Carbon दो है, एथेनॉइक, एथेनॉइक एसिड। तो इस तरीके से हुआ इसका ये IUPAC नेम। उसके बाद अगर हम बात करें डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड जैसे कि हमने बताया डबल बॉन्ड में अगर आ जाएगा तो ईन लगेगा और ट्रिपल बॉन्ड होगा तो आइन लगेगा। और देखिए आप ये जो पेरेंट Carbon चेन है C S three C H double bond C S two दिख रही है आपको, C S three C H double bond C S two, इसमें Carbon की संख्या है तीन। इसमें देखिए आप ये Carbon की संख्या तीन है तो तीन Carbon वाली संख्या को हम बोलते हैं प्रॉप, प्रॉप और डबल बॉन्ड होने के कारण ईन, प्रोपीन। आप इसे देखिए मैथ एथ प्रॉप, अगर Carbon की संख्या तीन है तो तीन Carbon को बोला जाता है प्रॉप, और डबल बॉन्ड होने के कारण, क्योंकि यहाँ सब में सिंगल बॉन्ड आ रहे थे तो हम डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड का यहाँ पे कोई यूज नहीं किया हमने, पर लेकिन डबल बॉन्ड आ चुका है वहां पर तो उसका ईन लगेगा प्रोपीन। इसके बाद ट्रिपल बॉन्ड की बात करें तो ट्रिपल बॉन्ड में भी सफिक्स लगेगा आइन, जैसे कि सी एस थ्री सी। अब C S three C, C के साथ में कोई एच नहीं जुड़ा है क्योंकि इस एच की पूरी वैलेंसी कंप्लीट हो रही है ट्रिपल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड से, तो C S three C triple bond C H, C S three C triple bond C H, तो इसका नाम हो जाएगा, क्योंकि इसमें तीन Carbon है, मैथ एथ प्रॉप, प्रॉप और ट्रिपल बॉन्ड होने के कारण इन, प्रोपीन। तो ये बात हुई है हमारी थर्ड स्टेप सारे फंक्शनल ग्रुप्स की, कि हैलोजन जुड़ेगा तो क्या आएगा प्रीफिक्स, अल्कोहल जुड़ेगा तो सफिक्स, एल्डिहाइड में भी सफिक्स, कीटोन में भी सफिक्स, कार्बोक्सिलिक एसिड में भी सफिक्स आ रहा है और डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड में भी सफिक्स लग रहा है। सबसे पहले हैलोजन्स को अगर देखें तो हैलोजन्स हमेशा प्रीफिक्स में आते हैं, ये बात हमें ध्यान रखनी है। और साथ ही साथ में जब इसके जब सफिक्स लगाते हैं हम alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid में जब भी सफिक्स लगाते हैं तो साथ का जो एथेन लास्ट वाला जो ई होता है वो हटके एथेनॉइक ओ आई सी लग जाएगा, या कीटोन में ओ एन ई लग जाएगा, वो लास्ट वाला जो वॉवल ई होगा प्रोपेन का ई हटके O N E one propanone लग गया, इथेनल लग गया, सी एच ओ लग गया, तो इथेन का E T H A N E को हटा के ए एल लग गया है। तो एक कम से कम एक इसका ये जो होगा लास्ट वाला जो ये ई हटके और ए एल लग जाएगा, तो सारे में सफिक्स में इस तरीके से है ये।
और बहुत ही ईजी है ये। तो इसको जैसे जैसे हम करेंगे और भी वर्ड्स को करेंगे तो ये और भी ज़्यादा अच्छे से हमें क्लियर होंगे। तो नेक्स्ट जो पार्ट होगा, ये मुझे लग रहा है थोड़ा सा कम है, तो नेक्स्ट वाला जो पार्ट होगा मैं चाहती हूँ कि एक और इसका बना लिया जाए ताकि नेमिंग जो है हमारा वो अच्छे से क्लियर हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। तब तक आपको ये वाला जब तक आप रिवाइज नहीं करेंगे आप नेक्स्ट वाला पार्ट समझ नहीं पाएंगे। तो प्लीज़ बच्चों, जो भी मैं पढ़ा रही हूँ उसे नोट डाउन करते रहें अपनी कॉपी में। नोट करने से आपके दिमाग में अच्छे से रट जाएगा और कोई टेंशन नहीं होगी, और आगे वाला पार्ट जब आप पढ़ेंगे तो आपको मज़ा आएगा। तो इसलिए बच्चों अच्छे से तैयारी करें। Best of luck, thank you.